हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूँ आपका अपने इस चैनल पर। जब आपकी प्रेगनेंसी का एट्थ या फिर नाइन्थ मंथ चल रहा होता है, तब आपके पेट में दर्द हो रहा होता है। उस टाइम आप एकदम से अलर्ट हो जाती हैं, सोचने लगती हैं कहीं ये labour pain तो नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे पहचानेंगी कि ये labour pain है या नहीं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। कई बार प्रेगनेंसी के एट्थ या फिर नाइन्थ मंथ में लेडीज़ को फॉल्स labour pain भी होने लगते हैं। ये पेन आपका बहुत ही ज़्यादा इरेगुलर होता है, जैसे कि ये पेन आपको कभी एक मिनट के लिए हो रहा है, कभी दो मिनट के लिए हो रहा है और दर्द होने का टाइम भी अलग-अलग होता है। जैसे कि कभी तो आपको ये दस मिनट में हो रहा है, कभी पंद्रह मिनट में हो रहा है। ये पेन आपको कंटिन्यू नहीं होता, बहुत तेज़ भी नहीं होता, तो आप इससे labour pain नहीं कह सकते। ये पेन आपके गर्भाशय में हो रहे कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होता है। कभी-कभी ये पेन आपको डिहाइड्रेशन की वजह से हो सकता है, बच्चे की बहुत ज़्यादा मूवमेंट करने की वजह से हो सकता है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको इससे आराम कैसे मिलेगा। तो इस पेन को कम करने के लिए आप गुनगुना दूध पी सकते हैं। गुनगुना दूध पीने से कॉन्ट्रैक्शन कम हो, कम होने लगते हैं, जिससे कि आपको पेन में बहुत राहत मिलेगी। दूसरा, आप क्या कर सकते हैं, आप जिस पोजीशन में हैं आप अपनी उस पोजीशन को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप लेटे हैं तो फिर बैठ जाइए, बैठे हैं तो खड़े हो जाइए। कुल मिलाकर कि आप जिस भी पोजीशन में हैं उस पोजीशन को चेंज कर दीजिए, इससे आपका दर्द कम होने लगेगा। और जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये पेन डिहाइड्रेशन की वजह से भी होता है, तो इस पेन को कम करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, इससे आपकी काफ़ी हेल्प होगी। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आप कैसे पहचानेंगे कि आपको labour pain स्टार्ट हो रहे हैं। तो ये पेन आपको रेगुलर गैप के साथ होते हैं, मतलब कि रेगुलर इंटरवल पे होते हैं। जैसे कि हर दस मिनट पर आपको पेन होगा। ये पेन इतना तेज होगा कि आपको सहन करना मुश्किल हो जाएगा, आपकी बैक में पेन हो सकता है, साथ ही साथ आपका एम्नियोटिक फ्लूइड भी लीक करने लगेगा। और जैसा आपको पीरियड के टाइम पेन होता है, पेन तो आपको वैसा ही होगा, बट ये पेन बहुत ज़्यादा तेज होगा, इवन नौ या फिर दस गुना होगा। साथ ही साथ आपको इस टाइम लूज मोशन हो सकते हैं, आपको नींद नहीं आएगी, ये पेन कम नहीं होगा। और अगर आपको ये सारे symptoms एक साथ हो रहे हैं तो समझ जाइए कि आपको labour pain स्टार्ट हो गए हैं। इमीडिएट डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए और हॉस्पिटल जाइए, क्योंकि यही वो टाइम है जब आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, क्योंकि आपकी डिलीवरी अब कभी भी हो सकती है। आई होप कि मैंने इस वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए होंगे। फिर भी अगर कोई सवाल है तो आप comment बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके सभी सवालों के सब जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और अगर आपको ये मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए।